हलो प्रेंड्स विल्कम बैक तो मैं चैनल में श्टिया आज मैं आपको सच अडेनियम प्लांट पर बात करने वाली हूं जैसे कि आप देख रहे हैं बारिस कांटिनीव हो रही है लगातार होते ही जा रही है बारिस अभी बंद नहीं हो रही है उस कंडिशन में अडेनियम के तो फिर थोड़ी सी दिक्कत होगी क्योंकि हार प्लांट को आप नहीं चेक कर सकते एक दम से और वारिस भी होती रहती है तो बार बार वारिस में जा करके देखना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है अभी आपको दिखा दो समझ से क्या आ रही है तो इस्टेम की रोटिंग हाँ जो नाजक ब्रांच अव violationए ते यह मेरे देखें एक चोटा से сторल अभी अश्क कर भी सकते क्योंकि अब यह खराब हो जाएगी देखें पूरे दृब दो किन यहां से रोट हो गई तो मैंने अब करके फंगिसरीड लगा दिया एक प्लांट आज आपको दिखा दो जो दो आज रोट हो गया और एक देखे वाला इसको भी कट करकर यह भी लगाया है और कर भी का सकते हैं यही तरीका है कि इनको हम जहां से गल जाए महां से कट करके लगा दें और हो सके मतलब पॉसिबल हो तो उसको चाया में रख लें बस यहीं कर सकते हैं और दूसरा तो कुछ भी नहीं है सलीव से नमारे पास अगर आप क्या बारिस होने के बाद फिर बारिस बंद हो जाती है तो आप एक बार फंगिसाइड का इस पर जरूर अपने प्ल कि यह वाला तो अभी क्रैक नहीं हुआ है और बाकि मेरे जो काफी सारे सीट पॉर्ट थे वो क्रैक हो करके खराब हो चुके हैं तो उनमें सीड बन ही नहीं पाए फिर तो इस कंडिशन पर देखिए यह कंडिशन अभी पतिया भी इस तरह से ब्राउन और यलो हो करके गिर को दोप में रखना भी जरूरी होते तो यह देखिए बिल्कुल नियू ब्रांच है ग्राप्टिंग की थी ऊपर की थोड़ी से इसमें भी रोटिंग स्टार्ट होगे तो इसको भी कट कर दूंगी वहां से और मुझे लगता है इसमें थोड़ी से प्रॉब्लम दिख रही अब थोड़ा से लगा था पॉलिथिन लेकिन अइसा पॉलिथिन लगाने कोई मतलब नहीं उल्टा और जब पॉलिथिन भर जाता है ना यह देखिए दो टुकडे में मैंने पॉलिथिन लगाई हुई थी तो जब पानी भर जाते हैं यह 20 से फटा हुआ है और मतलब छोट आधिए दो बार मैं ही लाकर प्लांट को ठोड़ा सा जाड़ती हूं ताकि पानी भर ना रहाएं लेकिन देखी पीछे सारे प्लांट में पानी ब terribly हुआ है तो बस यह देखना है अपको अब गंबले चेक करके देखते रहले हैं प्लांट में किसी में पाने रुका हुआ तो नहीं गया, दो धिक्कत हो जायेगी, जिस प्लांट को आपने कट किया हो गए न उस बारिष से जरूर बचाःएंगा, यह ही मिरा बारिष महीं अभी रखा आसको उठा करका भी ठाया मेरा यह नत तुझ कने सकते हिला कर वो फॉण दीते हैं और नगा जंटकर इसे प्लांट मों को तो थोड़ा से ध्यान रखने पड़ेंगे गमलों को चेक करते रहें और प्लांट को भी बीच बीच में चेक करते रहें जहां पर रौटिंग होगा वहाँ पर पता तो चलेगा कि आपकी ब्रांच रोट हो रही है वहां से तो आप उसको कट करें कम सकंप फंगी साइड वहा रखे हैं तो छोड़ा च्मेरी होता है नहीं करेंगे तो आपकी घराब हो tych रहा हो और के dethra अगर ह्लें लुट है फुमजे नहीं लगता इतन ही ज़्वारी सुवरा रही है की हमारे इतनी ज़्याद बारिस हो दो-चार मिनट के लिए कभी बंद हो जाती है तो बंद हो जाती है और नहीं तो पराबर से बारिस होती रहती है तो इस कंडिशन पर हमको इस तरह से ध्यान रखना है स्वीडलिंग मैंने कुछ रिपोड करी थी जो मेरी ओपन में ही पड़ी है यह देखिए पूरे प्लांट मेरे बारिस में ही पड़े हुए है और लोटस कल खिला था ठीक से खिल बहुत अच्छे से खिला था आज यह यलो प्योने भी खिल गया था यह देखिए लेकिन बारि होने की कंडिशन पर आ गया है मैं देखती हूं चेक करके पता नहीं इतना जादा कैसे मतलब मुझे लगता यह रोट हो रहा है यह देखिए इसकी कंडिशन कैसे हो गई है तो चेक करना पड़ेगा निकाल के थोड़ा तो यह देखिए सीड ग्रॉन प्रांट है और यह मु चाँ भी नहीं पाऊंगी मैं निकाल ही निपारी गमले से इसको चले मैं गमले सी निकाल लेती हूं तो यह देखिए कितना संदर सबकतर से कॉछ जैंड से अरे एक द्रूप दो कहा पर धार हुरत मत पूर्ध और प्रूरत हो गई है मनेह था हम हुए है रूप कुरी सहीं स्लामत हा रूप सहीं। चाल सक्ता है कुछ कट करके त्रै का और भच रह पर से सारी कड दूँगी इसकी और यहां से रौट हो गया है यह तो her नजर कैसे ने गया नीचे कorg सारी अच्छी हैं और थोड़ी सी मुझे लगा कि क्योंकि मैंने पानी नहीं दिया हैं अब TIME क दीा था लेकिन सूबा से बारिस में पड़े तो सुचा थोड़ा पानी मिल जाएगा ऑर चोड़ा के चक्कर में काफे जादा पानी इनको इनको मिल चुका है मैंने पूरा ओपन में ही मतलब इनको रख दिया था और इधर भी देखिए कुछ सेडलिंग मैंने वाइट वाले की रिपोर्ट करी थी जो फुल बारिस में रखे हुए हैं और नहीं धख पाई इनको कुछ मैंने इसके नीचे भी रखे थे तो भी देखे जो प्लांट है मेरे यह इन में भी दिक्कत हो सकती तो इसी तरह से आपको भी एक राउंड जरूर लगाना है अपने प्लांट के आसपास ताकि आप चेफ कर सकेंगी कि सी प्लांट में ज्यादा अगर दिक्टत हो रही है तो आप उसको सही कर सकें यह देखिए मैं अभी पूरी पूरी ओपन में ना रखा तना इसको मैं कवर कर दूंगी ताकि जो सीडलिंग है मेरी पूरी ओपन में ना